भारतीय संस्कृति में प्रत्येक सुहागिन के लिए उसके सुहाग से बढ़कर और कोई नहीं होता। उनके लिए पति ही परमेश्वर होता है। हमारी परंपराएं जीवन के विभिन्न मर्यादाओं को सांस्कृतिक स्वरूप प्रदान करती है। ऐसे ही एक परंपरा karwa chauth की है, जो पति पत्नी के रिश्ते को एक अलग ही ऊंचाई पर ले जाता है। इस बार करवा चौथ रविवार 24 अक्टूबर को है। यह पर्व प्रतिवर्ष कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन सभी स्त्रियां अपने पति के दीर्घायु व प्रेम के लिए निर्जला उपवास रखती है। यह व्रत शिव पार्वती के रिश्ते की भांति ही अखंड सुहाग प्राप्त करने की कामना से सुहागिनें करती हैं। करवा चौथ के दिन सबसे पहले सूर्योदय के पूर्व स्नान करके व्रत रखने का संकल्प करें। इसके बाद सासू माँ के द्वारा दी गई सरगी ओढ़गन ग्रहण करें। सरगी रस्म करने के पश्चात संध्या के समय पूजा प्रारंभ करें। महिलाएं 16 श्रृंगार करके सर्वप्रथम शिव परिवार की स्थापना करें। घर में मिट्टी के करवे पर रोरी से स्वास्तिक बनाएं। अब करवे में दूध, गुलाब जल व जल मिलाकर रखें। चंद्रमा उदय होने पर चंद्र को अर्घ अर्पित करें। तत्पश्चात करवा चौथ की कथा सुने। उसके बाद छलनी से चंद्र दर्शन करें व एक ओर से पति को देखे, फिर पति का आशीर्वाद ले। अब करवे में श्रृंगार सामग्री लेकर सासू माँ को देकर आशीर्वाद प्राप्त करें। इसके बाद अपने परिवार में प्रचलित प्रथा के अनुसार पालन करें। इस तरह के तमाम खबर से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।